लेकिन क्रिटिसिज्म के लिए कोई एक लैंग्वेज होती है। हमारे एक्स क्रिकेटर्स का प्रॉब्लम क्या है कि ये अभी तक एटीज में रहते हैं, अभी तक ये नाइन्टीज में रहते हैं और और इनको इनको कोई क्रिकेट बोर्ड, अपना क्रिकेट बोर्ड इनको काम पे रखने को तैयार नहीं है, अपना पीसीबी भी इनको नौकरी पर रखने को तैयार नहीं है। और हमारे क्रिकेटर्स, साबिक क्रिकेटर्स का प्रॉब्लम यह है कि इनको आज के जो खिलाड़ी हैं इनको ये बहुत बुरे लगते हैं। प्रॉब्लम है यहां पर ना तो ये रिटायरमेंट लेते हैं, इनको 20-25 साल बाद हाथ जोड़ के ड्रॉप कर करके धक्के मार के निकालना पड़ता है, तब ये भाईजान जाकर रिटायरमेंट लेते हैं हमारे एक्स क्रिकेटर्स। अब वो बैठे हैं टीवी चैनल्स के ऊपर और जनाब वो पूरी टीम का सत्यानाश करी जा रहे हैं और किसी बंदे ने भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर जो एक चेयरमैन आता है, दूसरा चेयरमैन आता है, तीसरा चेयरमैन आता है, कभी कोई मफाद परस्तों का ग्रुप आ जाता है, कभी कोई घात लगा के ग्रुप बैठा होता है वो आ जाता है, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा कि पाकिस्तान क्रिकेट को तबाह करने वाले लोगों के ऊपर ये बात नहीं कर रहे हैं। बात क्या कर रहे हैं, ये जो पंद्रह लड़के खेलने आए हुए हैं जो कि पाकिस्तान के बेस्ट प्लेयर्स हैं, यही पिछले लड़के खेलते चला रहे हैं, कौन सा पीछे बंदा छोड़ के आए हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं Chennai में मौजूद हूं और Pakistan cricket team भी अपने होटल में मौजूद है, मैं भी अपने होटल में मौजूद हूं। आ, मैंने पाकिस्तान की शिकस्त के बाद पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स, तमाम बड़े बड़े जो साबिक क्रिकेटर हैं, तमाम जो तबसरा निगार हैं, सबकी बातें सुनी हैं। अब बाबर जो है वो दलेर captain नहीं है और Shaheen जो है वो दलेर captain है और Shaheen को कप्तान बना देना चाहिए क्योंकि वो दो पीएसएल जीत चुका है। सबसे बड़ी आ, उनके उनके क्रेडिट के ऊपर यही है कि वो दो पीएसएल लगातार अपनी टीम को जितवा चुका है। वसीम अकरम साहब ने कहा कि जनाब इनके मुंह देखें आ, जैसे ये बारह बारह किलो कढ़ाई खाते हों, इनकी फिटनेस ही नहीं है और इनकी आप परफॉर्मेंस की हालत देख लें। शोएब मलिक ने थोड़ी अच्छी बातें की हैं जो कि समझ आती हैं कि आ, वो वो गेम अवेयरनेस के ऊपर बात कर रहे थे, लेकिन क्या Pakistan cricket team की बांग्लादेश के खिलाफ Afganistan के खिलाफ शिकस्त के बाद ऑस्ट्रेलिया और इंडिया तो चलो दो बड़ी टीमें थीं, अपसेट शिकस्त तो इंग्लैंड को भी हुई है, इसी Afganistan के साथ हुई है, वो तो डिफेंडिंग चैंपियन थे। बटलर को कप्तानी से हटाने का तो किसी ने नहीं कहा कि बेन स्टोक्स टेस्ट के अंदर अच्छी कप्तानी कर रहा है तो बटलर को फारिग कीजिए और बेन स्टोक्स को बना दीजिए। और साउथ अफ्रीका की टीम जो है उसको भी अपसेट शिकस्त हुई, उन्होंने अपनी टीम के अंदर तब्दीली ज़रूर की साउथ अफ्रीका ने, उन्होंने अपने कप्तान को रेस्ट पे बिठा दिया क्योंकि बवोमा स्कोर नहीं स्कोर नहीं कर रहा था। किसी ने यह नहीं कहा कि उसको कप्तानी से हटा दो और उसको बना दो। और पाकिस्तान के अंदर हमारे जो साबिक क्रिकेटर्स हैं वो या तो वो पाकिस्तानी टीम के प्लेयर्स को disrespect करते हैं, ये सबसे बड़ी मुसीबत है, ये सबसे बड़ी एक लाइलाज बीमारी है जो कि पाकिस्तान के एक्स क्रिकेटर्स को है कि वो मौजूदा जो टीम है, चाहे ये टीम 2019 के अंदर थी, 2019 में सरफराज के बारे में शोएब अख्तर ने जो अल्फाज अदा किए थे आपको याद है 2019 के वर्ल्ड कप में, 2018 के एशिया कप के ऊपर भी सरफराज के बारे में जो इन्होंने लैंग्वेज यूज की थी, मैं भी सरफराज पे क्रिटिसिज्म करता आया हूं, लेकिन क्रिटिसिज्म के लिए कोई एक लैंग्वेज होती है। हमारे एक्स क्रिकेटर्स का प्रॉब्लम क्या है कि ये अभी तक एटीज में रहते हैं, अभी तक ये नाइन्टीज में रहते हैं और, और इनको, इनको कोई क्रिकेट बोर्ड, अपना क्रिकेट बोर्ड इनको काम पे रखने को तैयार नहीं है, अपना पीसीबी भी इनको नौकरी पर रखने को तैयार नहीं है। और हमारे क्रिकेटर्स, अब साबिक क्रिकेटर्स का प्रॉब्लम यह है कि इनको आज के जो खिलाड़ी हैं इनको ये बहुत बुरे लगते हैं। इनको लगता है कि मैं जब खेलता था तो मैं ही सुपरस्टार था, चाहे किसी की दो सेंचुरी है, चाहे किसी के 300 विकेट भी नहीं है। वसीम अकरम और वकार यूनिस पाकिस्तान के दो बड़े फास्ट बॉलर गुजरे हैं। उसके बाद जितने भी पाकिस्तान के एक्स क्रिकेटर इस वक्त टीवी के ऊपर बैठकर भाषण दे रहे हैं, उनको Babar Azam बुरा लगता है, उनको Shaheen बुरा लगता है, उनको रिजवान बुरा लगता है, उनको शादाब बुरा लगता है, उनको इस टीम का एक एक मेंबर बुरा लगता है। और क्यों? क्योंकि ये जूनियर है ना, ये आज के लड़के हैं। क्यों? क्योंकि ये इनके बाद इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट खेली है, क्योंकि ये वर्ल्ड कप में इनके बाद नुमाइंदगी कर रहे हैं। भाईजान, अल्लाह ताला अगर आपको दुनिया में पहले लेके आया था, आप इनसे उम्र में बड़े हैं, आपने पहले वर्ल्ड कप पाकिस्तान के, की तरफ से खेल ली है, तो जो बाद में आते हैं उनका भी कोई टैलेंट होता है, उनकी भी कोई एबिलिटी होती है। यही टीम पिछले वर्ल्ड कप का फाइनल खेली, यही टीम एशिया कप का फाइनल खेली। ठीक है, एशिया कप में टीम बुरी तरह हार गई। एक वसीम अकरम, सिर्फ वसीम अकरम ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ जो हुकूमत या प्राइम मिनिस्टर हाउस या आईपीसी मिनिस्ट्री करती आती है, सिर्फ वसीम अकरम ने इसके ऊपर बात की है। बाकी सबको Babar Azam बुरा लग रहा है, Shaheen बुरा लग रहा है, फलां बुरा लग रहा है, या बैठे हुए हैं कप्तानी की डोरें खींचने के लिए कि जनाब इनको कप्तानी से हटाया जाए। क्यों? क्योंकि इनको लगता है हमारे साबिक क्रिकेटर्स को कि ਅੱਜ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕੱਖ ਨੇ, कुछ भी नहीं है। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਂ, ਅਸੀਂ सुपरस्टार ਸਾਂ। शोएब अख्तर साहब ने 2011 का वर्ल्ड कप खेला, कौन सी पाकिस्तान को ट्रॉफी जितवा दी? शाहिद अफरीदी ने सेमीफाइनल का मैच आ, जो होना था आ, मोहाली के अंदर, वो तक नहीं दिया था शोएब अख्तर को, ना उसने ढाका के अंदर वेस्ट इंडीज के खिलाफ क्वार्टर फाइनल दिया शोएब अख्तर को। टीम के अंदर मौका नहीं दे रहे थे तो भाईजान ने रिटायरमेंट ले ली थी, उन्होंने भी पाकिस्तान को कोई टाइटल नहीं जितवाया। और यही शोएब अख्तर साहब 1999 के वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के फाइनल के अंदर मौजूद थे, इन्होंने क्या पाकिस्तान को ट्रॉफी जितवा दी थी? 2003 का वर्ल्ड कप शोएब अख्तर साहब खेले, जब पॉइंट्स के ऊपर छक्के मारे सहवाग ने और तेंदुलकर ने, क्या इन्होंने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जितवा दिया था? 2007 के अंदर बॉब बुलमर की डेथ हो गई सदमे से, पाकिस्तान टूर्नामेंट के पहले राउंड से बाहर हो गया, क्या इन्होंने पाकिस्तान को तब वर्ल्ड कप जितवा दिया था? 2011 में हम सेमीफाइनल हार गए। आज मोहम्मद हफीज साहब बैठे हुए हैं, वहाब रियाज साहब बैठे हुए हैं पीटीवी के ऊपर, और जनाब पाकिस्तान के उनको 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 पाकिस्तानी प्लेयर्स की पता नहीं शक्ल नहीं पसंद, या ये बेचारे कहते हैं कि यार अस्सी बहुत बेस्ट सा, जो पाकिस्तान की सियासत के साथ, पॉलिटिक्स के साथ, जो हमारे वो जो सीनियर जो हमारे सियासतदान हैं, वो जो मुल्क की जान नहीं छोड़ रहे हैं, अस्सी अस्सी साल के, पिछहत्तर पिछहत्तर साल के हो गए, इन लोगों को रिप्लेसमेंट ही बुरी लगती है। हमारे साबिक क्रिकेटर्स का ये प्रॉब्लम है। और अब सब ने जनाब वो डोरियां खींचना शुरू कर दी हैं। मिडिल ऑफ द टूर्नामेंट आप कप्तान को हटा रहे हो कि जनाब ये बुजदिल कप्तान है, फिलाना अच्छा कप्तान है, फिलाने को ले आओ, अब Shaheen बड़ी अच्छी कप्तानी करता है। पहले भी Asia Cup के अंदर जो रिफ्ट पैदा हुई है इन्हीं हमारे साबिक क्रिकेटर्स की वजह से हुई है, जो पीछे बैठ के डोरियां खींचते हैं। अब इन्होंने फिर से खींचना शुरू कर दिए हैं। माशाअल्लाह उन्नीस सौ बानवे का वनडे वर्ल्ड कप जीतने के बाद कोई कोई ट्रॉफी उठाई हुई है हमने? हमने 96 के वर्ल्ड कप में क्वार्टर फाइनल के अंदर इंडिया ने हमें हरा दिया था। और उस उस वो जो टीम हमने सेलेक्ट की थी जिसमें जावेद मियांदाद साहब भी खेले थे, बाकी जो लोग खेले थे, वो टीम आप, उस, उस टीम का कभी किसी ने चेक किया है? वो वापस जाकर जस्टिस कयूम की रिपोर्ट पढ़ लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की अपनी कोर्ट ने इन सब के बारे में क्या बोला हुआ है। उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर हम फाइनल हारे, बांग्लादेश से हारे, उसके ऊपर जस्टिस कयूम कमीशन बैठा हुआ था, उसकी रिपोर्ट पढ़ लीजिए कि उन्होंने हमारे अपने क्रिकेटर्स के बारे में क्या कहा है। 2003 हमारे सामने है, 2007 हमारे सामने है, 2011 का वर्ल्ड कप हमारे सामने है, 2015 का वर्ल्ड कप हम क्वार्टर फाइनल हार गए ऑस्ट्रेलिया में जाके, ऑस्ट्रेलिया से, वो हमारे सामने है। 2019 के वर्ल्ड कप में हम सेमीफाइनल तक नहीं खेल सके हैं। यही मिक्की आर्थर उस जमाने था जो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आप रखा हुआ है। अब इंजमाम उल हक जो अब चीफ सिलेक्टर हैं, तब भी वही चीफ सिलेक्टर थे। सिर्फ चंद प्लेयर्स जो हैं वो इस वर्ल्ड कप के अंदर शामिल हैं, वो किसी को नजर नहीं आता। क्यों? क्योंकि इन बेचारों को प्रॉब्लम ये होता है कि ये बोर्ड पे तनकीद नहीं कर सकते हैं। सब सबकी पीएसएल के अंदर स्टेक लगे हुए हैं। जब ये बोर्ड पे तनकीद करते हैं, चेयरमैन पे तनकीद करते हैं, चेयरमैन पीएसएल काउंसिल के अंदर मालकान को कहते हैं कि यार इनको बाज कराओ, तो ये तब बाज आते हैं। और इनको बच बचा के एंड पे मिलता क्या है? वो खिलाड़ी, वो खिलाड़ी जो है उन्नीस सौ बानवे में इमरान खान ने वर्ल्ड कप जीता था, वो तो बाद तुसी केड़ा वर्ल्ड कप जीत लिया है? एक चैंपियंस ट्रॉफी जीती हुई है और एक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता हुआ है। पिछले तीस चालीस साल में तो हम जीते कुछ नहीं है। Afghanistan के साथ मैच खेल गया, वो जिस तरह की टीम लेके आया, वो कप्तान है, उसको इस मुश्किल वक्त में सपोर्ट करना चाहिए। नहीं जी नहीं, ये बड़ा बुरा कप्तान है, इसको कप्तानी से हटाया जाए। हम जो साबिक क्रिकेटर हैं, हम सुप्रीम हैं, हम अच्छे हैं, हम मुकद्दस गाए हैं, हम हम बेहतर थे, ये जो बाद वाले आए हैं ये बिल्कुल ही फजूल है। मैं आपको दिल से कह रहा हूं, कसम खुदा की, हमारे साबिक क्रिकेटर्स का पता है क्या प्रॉब्लम है? पंजाबी कहते हैं इन्हां दा वस नहीं चलता कि हुण वापस आके इंटरनेशनल क्रिकेट खेल लैन, इनका इनका बस नहीं चलता, ये किसी को बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, इन चार पांच मुल्कों का ये प्रॉब्लम है। यहां पर ना तो ये रिटायरमेंट लेते हैं, इनको 20-25 साल बाद हाथ जोड़ के ड्रॉप कर करके धक्के मार के निकालना पड़ता है, तब ये भाईजान जाकर रिटायरमेंट लेते हैं हमारे ex cricketers। अब वो बैठे हैं टीवी चैनल्स के ऊपर और जनाब वो पूरी टीम का सत्यानाश करी जा रहे हैं। और किसी बंदे ने भी Pakistan cricket board के अंदर जो एक चेयरमैन आता है, दूसरा चेयरमैन आता है, तीसरा चेयरमैन आता है, कभी कोई मफाद परस्तों का ग्रुप आ जाता है, कभी कोई घात लगा के ग्रुप बैठा होता है वो आ जाता है, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा कि Pakistan cricket को तबाह करने वाले लोगों के ऊपर ये बात नहीं कर रहे हैं। बात क्या कर रहे हैं, ये जो 15 लड़के खेलने आए हुए हैं जो कि पाकिस्तान के बेस्ट प्लेयर्स हैं, यही पिछले लड़के खेलते चला रहे हैं। कौन सा पीछे बंदा छोड़ के आए हैं? कोई एक बंदा बता दें जिसको पाकिस्तानी टीम छोड़ के आई हो, जो डिजर्विंग हो, जो कि यहाँ इंडियन कंडीशन में आके खेल सकता था, जो कि एक अरसे से टीम के साथ था, उसको ड्रॉप करके आगे। यही वो बेस्ट स्क्वाड था जिसको लेके आए, लेकिन नहीं, क्योंकि इन्होंने अपने बाद आने वाले क्रिकेटर को, मैं तो मैं बड़ी सख्त बात करने लगा हूं, मैं तो इन अपने साबिक क्रिकेटर्स की नेचर देख के पता क्या, मैं तो हैरान हूं, ये अपनी औलाद को जो इनके अपने बच्चे होंगे ये उनको भी कुछ नहीं समझते होंगे, क्योंकि हम बड़े हैं, हमें सब पता है, हम अजीम थे, हम पहले खेल गए, हम हमारा ईरा बहुत ज्यादा था। भाईजान ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਟਰਾਫੀਆਂ ਸਜਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਜਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। 1992 से लेकर 2021 के वर्ल्ड कप तक, अ, 2019 के वर्ल्ड कप तक बता देना कि कौन पाकिस्तान के लिए क्या ट्रॉफियां लेके आया हुआ है। मैं वहां वो बातें नहीं करना चाहता, लेकिन ये, लेकिन इन बेचारों का प्रॉब्लम सिर्फ यही है, या तो इनको किसी ने फीड किया हुआ है कि बाबर के खिलाफ कंपेन चलाओ और इस टीम का बेड़ा गर्क करो इस मुश्किल हालात के अंदर। हार गई तो टीम हार गई, इंग्लैंड डिफेंडिंग चैंपियन है वो हार गया है, इसी, इसी Afganistan से हार गया है। Afganistan 7-8 मैचेस में पाकिस्तान के क्लोज आके हारता रहे तो वो जीत गए, अच्छी क्रिकेट खेल के जीत गए हैं, लेकिन नहीं, कप्तान बुरा है, बस इसको कप्तानी से निकाला जाए। क्यों? क्योंकि इनको शक्ल पसंद नहीं है हमारे साबिक क्रिकेटर्स को, और इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा कि Babar Azam यहाँ इंडिया आया हुआ है और ये वहां पर पाकिस्तान बैठे हुए हैं, इनको वीजे भी नहीं मिले हैं, और इनको बर्दाश्त ही नहीं हो रहा कि वो वहां पर इंडिया में उसको रिस्पेक्ट मिल रही है, उस डिस्कस हो रहा है, उसको किंग कहा जाता है, उसका कोहली के साथ कंपैरिजन किया जाता है, उसका केन विलियमसन के साथ, स्टीव स्मिथ के साथ, जो रूट के साथ कंपैरिजन करता है। अपने दौर में इनका कभी किसी भी इनके हम पल्ला वसीम और वकार को छोड़ के बात कर रहा हूं, बाकी किसी का कभी कंपैरिजन सुना था जिंदगी में? और अब ये बातें कर रहे हैं, कमाल है। वैसे क्या मैं क्या इनको कहूं क्या?